अगर यह मचली नहीं होती तो ज्यादा तर बीचे पूरी तरह से गायब हो सकते हैं। दरसल इस मचली का नाम है पैरट फिश जो समुद्र में मौजूद ऐलगी को खाती है। और यह मचली अपने मजबूत दातों का इस्तिमाल करके पत्थरों से एलगी को निकाल कर खाते समय थोड़ी सी रेत भी एलगी के साथ खा लेते हैं। और यह कोरल्स को भी खाते हैं। दरसल इनका डाइजेस्टिव सिस्टम कोरल्स में मौजूद ऐलगी को ही डाइजेस्ट करके दूसरे पार्टिकल्स को पाउडर यानी रेत बनाकर बाहर छोड़ देता है। और वह बाहर छोड़ी गई रेत से ही बीचीस बनते हैं। एक पैरिट फिश हर साल करीब 200 किलो तक रेत निकाल सकता है। इनके बारे में एक मज़ेदार बात ये है कि एक फीमेल पैरिट फिश मेल में भी बदल सकता है।